Hello everyone, kasa kay। आज के इस video lecture में मैं आपको जो ट्रिक देने जा रहा हूँ उससे आप ऑक्सो एनायन ऑफ क्रोमियम से आने वाले किसी भी प्रॉब्लम को बहुत इजीली कर लोगे और बहुत फास्टली भी। तो ध्यान से देखें, टोटल छः पॉइंट बताने जा रहा हूँ, इससे बाहर कुछ नहीं है। पॉइंट नंबर वन कि क्रोमियम जब भी अपने हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट जो कि सिक्स होता है क्रोमियम का, अगर उसमें होगा तो उसके नाम के पीछे एट वर्ड लगाना है, राइट, एनायन में। तो यहाँ पे एक क्रोमियम है तो सिर्फ नाम रहेगा क्रोमेट, और यहाँ पे दो क्रोमियम है तो डाइक्रोमेट। ओके, अब दोनों एग्जिस्ट कैसे होंगे वो ध्यान से समझो। बेसिक मीडियम में क्रोमेट एग्जिस्ट होगा और एसिडिक मीडियम में डाइक्रोमेट। उसको कैसे याद रखेंगे, देखो सिंपल ट्रिक से। C R O four minus two को हम बोलते हैं क्रोमेट, उसमें अगर मैं एसिड ऐड कर दूंगा H plus, ये एरो दिखा रहा है देखो, अगर एसिडिक की तरफ बढ़ रहे हो तो आपको क्या मिल जाएगा, डाइक्रोमेट। और उसको याद कैसे रखेंगे, बोआ वर्ड से, राइट। वो पबजी था के एम एन ओ फोर और यहाँ पे बोआ, तो बोआ का मतलब क्या है कि बेसिक मीडियम में बेसिक मीडियम में ऑरेंज से येलो हो जाएगा। That means ध्यान से देखो, ये ऑरेंज कलर का है, कौन, C R two O seven minus two, dichromate orange colour का होता है। इसमें अगर मैंने बेस ऐड किया, ध्यान से देखो ओ एच माइनस, तो एरो इधर जा रहा है तो क्रोमेट that means yellow में आ गया। तो कैसे याद रखेंगे, बेसिक मीडियम में ऑरेंज से येलो हो जाएगा, तो कलर याद हो गया। और बेसिक मीडियम में ऑरेंज से येलो हो गया मतलब आपका येलो कलर स्टेबल है। बेसिक मीडियम में क्रोमेट एग्जिस्ट होता है, एसिडिक मीडियम में डाइक्रोमेट। एक और पॉइंट ध्यान देना यहाँ पे कि दोनों में ही ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स है, right, that means D zero configuration है, अनपेयर्ड एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है, डायामैग्नेटिक होगा। कलर का ध्यान रखना है। Next point, point number two, कि आप ऐसे भी याद रख सकते हो A B C D word से। ए बी सी डी का मतलब क्या है, ध्यान से देखो, B for basic, C for chromate, basic medium में क्रोमेट होगा, A for acidic, D for dichromate, तो एसिडिक मीडियम में डाइक्रोमेट होगा। तो वेरी सिंपल है, ए बी सी डी सबको याद रहता है। तो बी सी से बेसिक में क्रोमेट और फर्स्ट एंड लास्ट एसिडिक में डाइक्रोमेट। तो पॉइंट नंबर वन और टू ये है जिसको ध्यान में रखना है। पॉइंट नंबर थ्री ये है कि ये सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम कर सकता है, राइट। क्यों? क्योंकि ये अपने हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में, तो इससे आगे नहीं जा सकता, पीछे ही आ सकता है। तो ये ऑलवेज ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करेगा और ये सिर्फ और सिर्फ एक ही मीडियम में वर्क करता है, that is acidic medium. जबकि K M N O four acidic, basic, neutral तीनों मीडियम में वर्क करता था, ये सिर्फ एक मीडियम में वर्क करता है। और जैसे उसका वर्किंग था एसिडिक मीडियम में, वैसा ही इसका भी है, प्लस टू यूनिट से ऑक्सीडेशन स्टेट को बढ़ाना है या दो इलेक्ट्रॉन इंक्रीज कराना है, राइट। तो ध्यान से देखो, यहाँ पे सल्फर प्लस फोर में है तो किस में आ जाएगा, प्लस सिक्स, राइट। सल्फाइट से सल्फेट, यहाँ पे सल्फर माइनस टू में है तो जीरो, दो यूनिट से ऑक्सीडेशन स्टेट को बढ़ा देना है। और खुद ये कहाँ पे आ जाएगा, प्लस थ्री में, जिसमें इसका कलर क्या होता है, ग्रीन। ध्यान रखना यहाँ पे इसका कलर ग्रीन होता है, यहाँ तो आपको मालूम ही है ऑरेंज कलर का होगा ये।
S O two sulphur plus four में तो किस में आ जाएगा, डेफिनेटली प्लस सिक्स में। आई माइनस आयोडाइड आयन या बी are minus होगा तो आपको क्या बनाना है, आई टू या फिर बी are to. यहाँ पे हमने सी एल माइनस नहीं लिखा है क्योंकि उसके लिए एक स्पेशल कंडीशन है जो मैं बात करूँगा। टिन प्लस टू में होगा तो प्लस फोर में, आयरन प्लस टू होगा तो फिर प्लस थ्री में, क्योंकि यही इसकी हाईएस्ट पॉसिबल ऑक्सीडेशन स्टेट है। वैसे ही C two O four minus two oxalic acid होगा तो किस में चला जाएगा, सी ओ टू में। तो सेम कंडीशन है, सिर्फ सी एल माइनस में चेंज आ जाएगा, जिसको हमको ध्यान से देखना है। तो ये है उसका ऑक्सीडाइजिंग नेचर में वर्किंग। नेक्स्ट पॉइंट जो आपसे पूछा जा सकता है कि हम इसको प्रिपेयर कैसे करेंगे, तो वेरी सिंपल, आपको क्रोमाइट ओर लेना है। Chromite ore is a mixture of यहाँ पे आयरन के oxide and C R two O three, इन दोनों को मिला दोगे तो ये मिल जाएगा। तो क्रोमाइट ओर की रिएक्शन जब भी बेसिक मीडियम में, ध्यान से देखो, और जरूरी नहीं कि N A two C O three लिया तो N A two C O three लेना, बेसिक मीडियम क्रिएट करना है। क्यों? क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग बेस वीक एसिड से बना हुआ सॉल्ट है, तो सॉल्यूशन का नेचर बेसिक होगा। तो बेसिक मीडियम में आइदर ऑक्सीजन एयर पास कर दो या फिर कोई भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ले लो, तो आपको क्या मिलेगा, पहले क्रोमेट, क्योंकि बेसिक मीडियम है और बेसिक मीडियम में कौन होता है, क्रोमेट, येलो कलर का आपको क्रोमेट मिल जाएगा, राइट। आयरन यहाँ पे प्लस टू में था, वो भी प्लस थ्री में चला जाएगा क्योंकि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लिया। Now the question is कि इसको अगर मैं एसिडिक मीडियम में पास कर दूं तो point number one, acidic medium में पास करेंगे तो क्या मिल जाएगा आपको, डाइक्रोमेट, राइट। और सोडियम वाला मिलेगा जो कि हाइग्रोस्कोपिक होता है, इसलिए हम वॉल्यूमेट्रिक टाइट्रेशन इससे नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि एरर आ जाएगा आपके रीडिंग में, राइट। तो इसलिए फिर हम इसको के सी एल सोल्यूशन से पास करेंगे तो क्या मिल जाएगा, potassium dichromate. ये हमारा काम का है, राइट। तो ये बनाने का मेथड को भी ध्यान में रखना है कि क्रोमाइट और लिया, बेसिक मीडियम, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, तो पहले बेसिक मीडियम होने की वजह से क्रोमेट, फिर उसको एसिडिक मीडियम में पास किया तो डाइक्रोमेट, और फिर के सी एल सोल्यूशन से। क्यों? क्योंकि Na वाला जो है ये वाला पार्ट ये बहुत ज़्यादा सॉल्युबल होता है और ये लेस सॉल्युबल है, तो ये पॉइंट सब भी आपको ध्यान में रखना है। Now structure से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वेरी सिंपल, डाइक्रोमेट का स्ट्रक्चर इस तरीके से होगा, दो टेट्राहेड्रल यूनिट हो गए, ये जो six C R O bond है, ये six C R O bond ये इक्वल होंगे ड्यू टू रेजोनेंस, राइट। तो C R O bond length equal होंगे, ऐसा पूछा जा सकता है। इस पॉइंट के अबाउट ये स्ट्रक्चर सिमेट्रिक है, ये पूछा जा सकता है। ये एंगल एक सौ छब्बीस डिग्री होता है, वो पूछा जा सकता है। नॉन लीनियर हो गया, ये टेट्राहेड्रल है, राइट, एस पी थ्री हाइड्रेशन है। पी पाई डी पाई बॉन्ड होंगे क्योंकि एस और तीनों पी यूज हो गया है, तो जो भी पाई बॉन्ड बना वो क्रोमियम के डी और ऑक्सीजन का पी यूज होगा, ऑब्वियसली बात है। तो ये सब पूछा जा सकता है। दोनों ही, चाहे वो क्रोमेट लो या डाइक्रोमेट लो, दोनों में ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स है, इसकी वजह से डी में एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है तो डायमैग्नेटिक होगा, मैग्नेटिक मोमेंट जीरो होगा।
Now the सबसे important point, point number six, कि अगर आप ये जो एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है C R two O seven minus two, इसकी reaction N A C L, N A C L कहने का मतलब कोई भी सॉल्युबल सॉल्ट लो आप, यहाँ पे ध्यान देना कोई भी सॉल्युबल सॉल्ट मतलब सी एल माइनस होना चाहिए और कटायन ऐसा लेना जो वाटर में सॉल्युबल हो, that means D block का नहीं लेना, जैसे ए जी सी एल ये नहीं ले सकते या मरकरी के क्लोराइड, ये सब नहीं लेना आपको। तो इसलिए अगर सॉल्युबल सॉल्ट सोल्यूशन क्लोराइड का हो तो यहाँ पे C R O two C L two मिलेगा, जिसको बोलते हैं क्रोमाइल क्लोराइड, वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा गया, और इसका ऑरेंज रेड वेपर आता है, राइट। तो ये कलर भी ध्यान में रखना है। तो जब भी सी एल माइनस को, इसलिए मैंने यहाँ पे सी एल माइनस का जिक्र नहीं किया है, बी are minus या आई माइनस होगा तो I two B R two, but C L minus soluble salt solution के साथ होगा तो आपको क्रोमाइल क्लोराइड बनाना है जो ऑरेंज रेड वेपर देता है आपको, या एच सी एल भी होता वो भी एक सॉल्युबल एसिड हो गया तो भी आपको क्रोमाइल क्लोराइड मिलेंगे। और यहाँ पे ध्यान देना फिर से क्रोम के ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स है, प्लस सिक्स है तो फिर से डायमैग्नेटिक होगा, डी जीरो है, म्यू जीरो है, ये सब। तो इस पे बेस पूरा क्वेश्चन आपका रहेगा, इससे बाहर कुछ नहीं है। नाउ अब हम बात करते हैं एप्लीकेशन की। क्वेश्चन नंबर वन में पूछा गया which can turn K two C R two O solution green. तो राइट कौन कर सकता है, ये खुद एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा क्योंकि हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में प्लस सिक्स में, तो राइट तो वो कर सकता है जिसमें ऑक्सीडेशन स्टेट फर्दर आगे इंक्रीज हो सकता है। सी ओ टू में ऑलरेडी कार्बन प्लस फोर में, इससे आगे नहीं जा सकता, राइट, तो ये नहीं हो सकता। एस ओ टू में सल्फर प्लस फोर में जो प्लस सिक्स में जा सकता है हाईएस्ट में, तो यही हो जाएगा। एस ओ थ्री में तो ये खुद प्लस सिक्स में नो रिएक्शन, तो इसलिए ऑप्शन ऑल नहीं हो सकता। या फिर ऐसे ही पूछ सकता है कि अगर K two C R two O seven की रिएक्शन एस ओ टू से कराए तो सोल्यूशन का कलर कैसा आएगा, तो ग्रीन आ जाएगा। इस टाइप से पूछा जा सकता है, सब आपको अभी ट्रिक में बताया हूँ। क्वेश्चन नंबर टू में F E C R two O four N A two C O three O two gives you A F E two O three C O two, और फिर ए को एसिडिक मीडियम में पास किया तो बी, बी में नंबर ऑफ टर्मिनल ऑक्सीजन, तो ये एग्जैक्टली आप ध्यान से देखो तो ये क्रोमाइट और हो गया जिसमें ये पहले क्या बनेगा C R O four minus two, C R O four minus two को एसिडिक मीडियम में तो बी क्या बन जाएगा C R two O seven minus two dichromate. तो डाइक्रोमेट में नंबर ऑफ टर्मिनल ऑक्सीजन, अभी आपको स्ट्रक्चर बताया है, तीन उस साइड और तीन इस साइड, टर्मिनल पूछा है कॉर्नर वाले, तो आंसर कितना हो जाएगा सिक्स। इस टाइप से इंटीजर टाइप में पूछा जा सकता है। फिर difference of oxidation state in chromate, तो क्रोमेट कौन हो गया C R O four minus two and dichromate, dichromate कौन हो गया C R two O seven minus two, दोनों के ऑक्सीडेशन स्टेट का डिफरेंस, दोनों में ये प्लस सिक्स में, तो डिफरेंस कितना हो जाएगा जीरो। इस टाइप से इंटीजर टाइप में पूछा गया, तो आप देख सकते हो ट्रिक से इजीली हो जाएंगे। Sum of total number of bonds, इसी में इन दोनों में टोटल नंबर ऑफ बॉन्ड्स, तो you know chromate में चार हो जाएंगे सी आर और ओ के बीच पूछा गया था, क्रोमियम एंड ऑक्सीजन के बीच sum of total number of bond, तो क्रोमेट में चार हो जाएंगे, डाइक्रोमेट में उस क्रोमियम के पास चार और इस क्रोमियम के पास चार, तो टोटल कितना हो गया four plus four plus four that is twelve. इस टाइप से आपसे पूछे जा सकते हैं, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया कि कलर जो K M N O four show करता है या K two C R two seven वो किस वजह से, क्योंकि इसमें तो डी जीरो कॉन्फ़िगरेशन है, कलर शो नहीं करना चाहिए, तो किस वजह से करता है ये ट्रिक मैं बता रखा हूँ। लिगेंड ऑक्सीजन जो है जिसपे माइनस चार्ज है वो मेटल को इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करता है, तो ligand to metal charge transfer की वजह से होते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में which will not form when K two C R two O seven react with H two S, तो सल्फर माइनस टू में है तो वहाँ से जीरो में आ जाएगा, तो ये तो फॉर्म होगा। क्रोमियम प्लस सिक्स से प्लस थ्री में आएगा तो C R two S O four whole thrice, यहाँ पे क्रोमियम प्लस थ्री में ये फॉर्म होगा, तो ये यहाँ पे क्रोमियम प्लस टू में यही फॉर्म नहीं होगा, तो इसलिए क्या हो जाएगा ऑप्शन डी, क्योंकि K two S O four तो बनेगा ही, आयंस का एक्सचेंज हो जाएगा। ये एस ओ फोर कहाँ से आ गया सर, तो एसिडिक मीडियम लोगे तभी होगा, right. Similarly K two C R two O seven soluble chloride brown red vapour मिल रहा है, तो ये कौन हो सकता है, chromyl chloride, that is C R O two C L two, that is option C. तो यही सब क्वेश्चन पी वाई क्यू में पूछे गए हैं, और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो आप इजीली कर सकते हो। आपको जो वो छः पॉइंट दिया उससे बाहर नहीं जाएगा, आप ध्यान से देख लो। जाते जाते ज्ञान की बात, और that is very important कि अगर डाइक्रोमेट की रिएक्शन हाइड्रोजन परऑक्साइड से एसिडिक मीडियम में कराएंगे लो टेम्परेचर पे, ध्यान दे टेम्परेचर लो रखना आपको, तो सी आर ओ फाइव मिलेगा, डीप ब्लू कलर मिलेगा। कलर भी ध्यान में रखना, पूछा जाता है, डीप ब्लू कलर मिलेगा, जिसको आप ऐसे भी लिख सकते हो C R O O two whole two. इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो बटरफ्लाई स्ट्रक्चर होता है, राइट। क्यों? क्योंकि क्रोमियम सिक्स बॉन्ड बनाएगा, राइट, और सिक्स बॉन्ड बनाएगा तो देख सकते हो प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट में, तो ये जो परऑक्सी लिंकेज है ये भी पूछा जा सकता है, तो यहाँ पे दो परऑक्सी लिंकेज है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, तो इसलिए इसका स्ट्रक्चर, इसका कलर और किस कंडीशन में बनेगा इंपॉर्टेंट है। Point number two that is again very simple, और इसके बारे में हम बात कर भी रखें कि डाइक्रोमेट एसिडिक मीडियम में वर्क करता है तो सी आर प्लस थ्री में जाता है, तो यहाँ पे एन फैक्टर निकालेंगे तो यहाँ पे प्लस सिक्स से थ्री में जा रहा है, चेंज थ्री का हुआ, एटम दो है तो एन फैक्टर यहाँ पे सिक्स लेना है, इसका अगर यूज करेंगे तो एन फैक्टर थ्री होगा, क्यों, चेंज तो थ्री का हुआ लेकिन एटम एक ही है। तो इक्विवेलेंट वाले जितने भी क्वेश्चन है इससे बन जाएंगे आपके। पॉइंट नंबर थ्री कि copper sulphate dot five H two O को ब्लू विट्रियोल बोलते हैं, क्योंकि ब्लू कलर होता है। ध्यान दें जब वाटर होगा तभी ब्लू कलर होगा, अगर इसको हीट कर दोगे तो ये वाइट कलर में आ जाएगा। इसका स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है, इसमें चार water molecule as a ligand का काम करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कॉपर प्लस टू को चार water molecule as a ligand का काम करते हैं, एक वाटर मॉलिक्यूल एच बॉन्ड बनाने में काम आता है। तो पूछा जाता है कि इसमें कितने वाटर मॉलिक्यूल एच बॉन्ड बना रहे हैं, तो ये वाटर मॉलिक्यूल आपका एच बॉन्ड बनाता है, चार एच बॉन्ड बन जाएंगे टोटल एक मॉलिक्यूल में।
एंड ये सल्फेट आयन चार्ज को बैलेंस करने के लिए, क्योंकि वाटर एक न्यूट्रल लिगेंड है, कॉपर पे प्लस टू है यहाँ पे, तो सल्फेट पे माइनस टू होना चाहिए, तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। क्रोमियम के बारे में आपको मालूम है कि इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू से लेकर के प्लस सिक्स मैक्सिमम तक हो सकती है, जिसमें कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट क्या क्या है इसका, that is three है एंड सिक्स है। तो ये होगा ज्ञान की बात। I hope आपको ये पूरा oxo anion of dichromate clear हो गया होगा। इससे बाहर कुछ नहीं है, आप जितने भी पी वाई क्यू हैं सभी को आप कर सकते हो। Thank you.